आज हम बात करने वाले अकबर की तीन सबसे खुबसुरत रानियों की यानि रुकाईया बेगम की सलीमा बेगम की और जोदा भाई की मृत्यू कैसे होई थी नमबर एक रुकईया बेगम तोस्तों रुकईया बेगम हुमायो के छोटे भाई हिंदल मिर्जा की बेटी थी यानि अकबर की चचेरी बहन थी अकबर ने 14 साल की उम्र में अपने ही चचेरी बहन यानि रुकईया बेगम से निकाह कर लिया था 14 साल की उन्हों में जब इन दोनों का आपस में निकाह हुआ और 17 साल की उम्र तक जब अगबर ने पूरी तरह अपने राज में इतिहार जमा लिया उस समय रुकईया के पास काफी सारी शक्तिया आ गए और साही हरम की वा सबसे बड़ी मुकिया बन गए और राजनिती में भी उसका काफी ज़्यादा हस्ता छेप रहने लगा दोस्तो टीवी सेरे लोगएरा में रुकईया बेगम काफी ज़्यादा जाल साज से करते हुए नजर आती है लेकिन दोस्तो वाकई में ऐसा नहीं था क्योंकि इनका इतिहास देखने पर पता चलता है कि रुकईया वही सक्स थी जो की राजनितिक दौर पर आगबर की काफी ज़्यादा मदद करती थी दोस्तो रुकईया बेगम की बारे में इतिहास में ये भी लिखा गया है कि रुकाया बेगम वहे सक्स थी जिन्होंने अकबर के बेटे सलीम और सलीम के बेटे खुर्रम तक को यानि साहा जहां तक को भी पाला पुसा था यानि हुमायव अकबर, साहा जहां और औरंगेब तक को इन्होंने देखा था और पूरी की पूरी मुगलिया सलत्रत में इनका काफी जादा बोल बाला था क्योंकि अकबर की मृत्तियों के 20 साल बाद यानि 1626 में इनकी मृत्तियों वे थी यानि आपे कह सकते हैं कि अकबर की मृत्तियों के 20 साल बाद दर रुकाईया बेगम का मुगल सल्तरन में काफ़ यादा बोल बाला था और उस समय मुगल सल्तरन में किसी भी प्रकार का कोई मद्वेद नहीं था नमबर दू शलीमा बेगम दोस्तो सलीमा बेगम का जन्व तेश परोरी 1549 को कंडोज में हुआ था सलीमा बेगम के पिता का नाम नूरुद्दिन मौम्मद मिरजा और माता का नाम कुलरुप बेगम था जो कि अकबर की चाची थी नूरुद्दिन मौम्मद मिरजा का अधपत कंडोज के आसपास के छेत्रों पर था नूरुद्दिन मुहमद मिर्जा की बेटी सलीमा बेगम आकबर से साड़े तीन साल बढ़ी थी और वह रिस्ते में आकबर की चचरी बहन भी लगती थी लेकिन इत्यास में ऐसा देखने को मिलता है कि सलीमा बेगम का बिवा सबसे पहले बैरम खान से हुआ था वही बैरम खान जिसने अकबर को राजगदी पर बेटाया था बैरम खान सलीमा बेगम से उमर में लगबक 40 साल बढ़े थी लेकिन बैरम खान की मृत्तू के बाद सलीमा बेगम काफ़ ज़्यादा परिशानियों में रहने लगी थी और ऐसे में मुगलिय सल्तनत में उनके साथ काफ़ ज़्यादा बेदबाओ किया जाने लगा था लेकिन जब एबात अकबर को बता चली कि सलीमा बेगम काफ़ ज़्यादा परिशानियों में है तो अकबर उन्हें साही संदेज भेज कर आगरा बुलवा लेते हैं और उनसे निकाह कर लेते हैं जिसके बाद सलीमा बेगम सामाजी की रूप से अकबर की दूसरी पत्नी बन जाती है अकबर ने सलीमा बेगम से निकाह इसले किया ताकि उन्हें और उनके बिटे रहे वो एक साही परवेश मिल सके आपको बता दें कि सलीमा बेगम का राजनीती में भी काफ़ ज़्यादा हस्ता छेप रहता था क्योंकि हुए काफ़ ज़्यादा होशियार और बुद्धिमान थी यह नहीं माना यह भी जाता है कि हरम में भी उनका काफ़ ज़्यादा बोल बाला था हलाकि अकबर से निकाह के बाद उनका ज़्यादा को इतिहास देखने को नहीं बलता है और आपको बता दें कि सलीमा बिगम की मृत्यों दो जनोरी 1613 में हो जाती है यानि अकबर की मौत के आठ साल बाद नमबर दी जोधा बाई दोस्तों जोधा बाई जैपुर के आमेर रियासत की राजपूत राजा भारमल के सबसे बड़ी बेटी थी जोधा बाई का जन 1542 में हुगा था जोधा एक राजबंसी राज गुमारी थी इनके माता का नम मानवती साहिबा था इन्हें इतिहास में हीर खुमर जोधा बाई हरका बाई आधी नामों से भी जाना जाते है साथ ही जोधा बाई ही उराणी थे जिसने अकबर की बंस को आगे बढ़ाया जोधा अकबर की तीसरी बतनी और उसके तिन प्रमुक मलिकाओंबर से एक थी अगबर अपने सभी राणियों में जोधा भाई से सबसे ज़्यादा प्रेम करते थे लेकिन इतिहास में जोधा के मौत की शंबंद में अधिक सबूत नहीं मिलते हैं अनेक इतिहासकार कहते हैं कि जोधा की मृत्तियों किसी मिमारी के चलते हुई थे लेकिन कुछ इत्यासकारों का मनना है कि जोधा अपने बड़े बेटे सलीम के बुरा अत्याचारों से काफी जादा दुखी हो गई थी जब सलीम ने आगबर के खिलाब बगाओत कर दी थी तब जोधा भाई इससे सदे में में चली गई थी और उभी मार रहने लगी थी और इससे उन्हें एक दिन दिल का धोरा पड़ा और उनकी मृत्यू 19 मई 1623 में आगरा में हो गई मृत्यू की बाद सलीम ने जोधा की शोग को आगबर की कबर के नजदीक दपन करा दिया था इतियास कार बताते हैं कि जोधा सलीम से काफी ज़्यादा प्रेम करती थी तो दोस्तों मुझे लगता है कि अब आपको पता चल गया होगा कि अकबर की तीनों बेगमों की मृत्यू कैसे होई थी फिला दोस्तों ही खत्म होती आज की हमारी वीडियो फिर मिलेंगे किसी और वीडियो देए